हेलो दोस्तों आप सभी कोफी से सवगत करते हैं स्नॉफी के चैनल पर जो कि आप देख सेकते हैं यहां पर मेरे बेटी के साथ बहुत बढ़ी आए तरीके से खेल रहें दोनों अभी जस्ट अभी उठे हैं हेलो गाइस आप देखिए अभी ऊठ चुका है खाने के लिए एकडम रेडी है तो यह जो ब्रीच है ना स्पीट्स पपी काफी एक्टिव होता है काफी एक्टिव रहते यह लोग तो या तो सोनी में इस्ताद रहते और जब खाना खाने हो या उसको खेलना हो तो बहुत ही अधिव रहते हैं इसका ममी जो बनाएंगी ना इसका कितना एक्टिव रहेगा उसका रेस्पॉंच देखना है खाने के लिए कितना एक्टिव रहेगा वो कितना उतावला होगा तो आप भी देख सकते हो तो इसलिए इसको पपी शेलेक ही खिलाना और दूसा कुछ भी मत किलाना और हाँ दूद तो बिल्कुल देना ही मत कि की दूद प्रोपरली डाजेस्ट नहीं कर पाते है गेस्ट्रिक फॉर्म होता है तो इसी कारण से तीन मैने तक तो आप फास्ट्री मन तक आपको बेबी सेलेक ही देना पड़ेगा पपी सेलेक अब देख से यहां पे हमा पारे तो देख सकते हैं वह काफी मतलब उच्चुक ऊच्चुक है खाने करें यह देखें कहां कहां से मुँ निकाल के कैसे खा सकते हैं वह ट्राइक कर रहे हैं तो काफी बड़िया तरीके से खाते तो आप बिल्कुल इनको जो है जोग शेलेक्स बॉलके आते हैं वह चोड़के आप कोई भी चीज मत दीजएका देखे किस तरीके से से खार हो रहे दखें कितने बड़ी तरेके से करदे ओर इसको बिलकुल जो दूठ की थिकने से न उस तरह की थिकने से देना है आपको पानी में मिक्स कर करके गि-चु से ज्यादा मोटा भी में होना चाहिए और उसे पतला भी नहीं होना चाहिए उसके थिकनेश लेवल दूद की तरह होने चाहिए यह देखिए